इस दुनिया में कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है जिसके पास कोई प्रॉब्लम ना हो, और इस दुनिया में कोई ऐसी प्रॉब्लम भी नहीं है जिसका कोई सॉल्यूशन ना हो। पर इंसान जब अपने परेशानियों में चारों तरफ से घिर जाता है तो अपने प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए बहुत जल्द ही गलत रास्तों पे चल पड़ता है, ये जानते हुए भी कि गलत रास्तों पे चलना खतरों से खाली नहीं है। आज की कहानी में भी सेम कुछ ऐसी होता है। जब एक व्यक्ति अपने प्रॉब्लम्स में चारों तरफ से घिर जाता है तो अपने परेशानियों को दूर करने के लिए एक ऐसा फैसला ले लेता है जिसकी वजह से एक लड़की हमेशा के लिए इस दुनिया को छोड़ के चली जाती है। लेकिन जब इसका असलियत आस पड़ोस के लोगों को जब मालूम चलता है तो वाकई में शरीर के रोंगटे खड़े कर जाता है। नमस्कार, आदाब, मैं हसमुद्दीन और आप देख रहे हैं Safar Crime Tak. आज की जो सच्ची घटना मैं आपको सुनाने वाला हूँ, दरअसल ये घटना है महाराष्ट्र प्रदेश की। महाराष्ट्र का एक ज़िला पड़ता है नांदेड़ और इसी नांदेड़ का एक थाना पड़ता है लिमगांव। लिमगांव थाने के अंतर्गत एक इलाका आता है पिंपरी महिपाल और इसी पिंपरी महिपाल का रहने वाला जनार्दन, पत्नी का नाम सुषमा। जनार्दन के टोटल तीन बच्चे, जिसमें दो बड़ी बेटियां और एक छोटा बेटा। बड़ी बेटी का नाम अनुष्का, दूसरी बेटी का नाम शिवांगी। शिवांगी जिसकी उम्र है लगभग 22 साल के आसपास। छोटा बेटा कृष्णा जिसकी उम्र है लगभग 19 साल के आसपास। जनार्दन जो कि खेती किसानी का काम करता है, ठीक ठाक अनाज भी निकालता है और अपने परिवार के साथ बड़े ही खुशहाल तरीके से जीवन व्यतीत करता है। जनार्दन जो कि अपनी बड़ी बेटी अनुष्का की आज से लगभग ठीक तीन साल पहले ही अपने ही गांव के एक लड़के से शादी कर चुका है। जनार्दन के दोनों बच्चे शिवांगी और कृष्णा अपनी पढ़ाई कर रहे हैं। शिवांगी जो कि बचपन से ही पढ़ने में काफ़ी तेज़ है। शिवांगी बचपन में ही डॉक्टर बनने का सपना देख लेती है। शिवांगी अपने ही इलाके से इंटरमीडिएट तक की पढ़ाई करती है, लेकिन जनार्दन अपनी बच्ची शिवांगी से बेइंतहा मोहब्बत करता है। इसीलिए अपनी बच्ची को डॉक्टरी की पढ़ाई करने के लिए इसी नांदेड़ के एक राजकीय आयुर्वेदिक मेडिकल कॉलेज में दाखिला करा देता है। शिवांगी जब मेडिकल की पढ़ाई करने के लिए नांदेड़ जाती है, नांदेड़ में ही किराए का कमरा ले लेती है और वहीं पे रह करके अपनी पढ़ाई करती है। बीच बीच में कभी कभी छुट्टी लेकर के घर पे आती है, अपने परिवार के साथ कुछ दिनों का वक्त गुजारती है, वापस फिर नांदेड़ चली जाती है। इसी साल के जनवरी 2023 में शिवांगी छुट्टी लेकर कुछ दिनों के लिए अपने घर आती, लेकिन जैसे ही घर पहुंचती है उसके अगले ही दिन शिवांगी के कॉलेज के पढ़ने वाला एक दोस्त उसके नंबर पे फ़ोन करता है तो शिवांगी का नंबर स्विच ऑफ बताता है। शिवांगी का दोस्त अगले दिन भी शिवांगी के नंबर पे फ़ोन करता है, अगले दिन भी शिवांगी का नंबर बंद बताता है। इसीलिए शिवांगी का दोस्त शिवांगी के पिता जनार्दन के नंबर पे फ़ोन करता है और शिवांगी के बारे में पूछताछ करता है। तो जनार्दन कहता है कि दरअसल शिवांगी अपने एक रिश्तेदार के यहाँ गई है। फ़ोन करने वाला दोस्त कहता है कि शिवांगी का नंबर स्विच ऑफ बता रहा है। इस पे जनार्दन कहता है कि हो सकता है कि उसका मोबाइल ख़राब हो गया होगा, जैसे ही ठीक हो जाएगा मोबाइल जब उसका ऑन होगा तो मुझसे बात कर लेना। जैसे ही चार दिन का वक्त गुजर जाता है, शिवांगी से जब कांटेक्ट नहीं हो पाता है तो कहीं ना कहीं शिवांगी के दोस्त को चिंता सताने लगता है। इसीलिए 26 जनवरी 2023 को शिवांगी का दोस्त इसी लिमगांव थाने में जाता है और शिवांगी का गुमशुदगी का रिपोर्ट दर्ज करा देता है।
पुलिस जैसे ही गुमशुदगी का रिपोर्ट दर्ज करती है, इस केस को काफ़ी सीरियस तरीके से लेती है और फिर शिवांगी के बारे में पता लगाने के लिए सबसे पहले शिवांगी के घर पे जाती है और उसके पिता जनार्दन से मुलाकात करती है और फिर जनार्दन से शिवांगी के बारे में पूछताछ करती है। तो जनार्दन कहता है कि साहब, मेरी बच्ची एक रिश्तेदार के यहाँ गई है। जैसे ही जनार्दन इस तरह की जवाब पुलिस वालों को देता है तो पुलिस कहती है कि हमारी बात शिवांगी से कराओ। पुलिस जब इस तरह की सवाल जनार्दन से करती है तो जनार्दन इधर उधर की बातें करने लगता है। जब इधर उधर की बातें करने लगता है, उस पर पुलिस को कहीं ना कहीं जनार्दन के ऊपर शक चला जाता है और इसी शक के आधार पर पुलिस जनार्दन को अपने कस्टडी में लेती है और लेकर थाने पहुंच जाती है। और फिर थाने में पुलिस जनार्दन से शिवांगी के बारे में सख्ती से पूछताछ करना शुरू करती है। पुलिस जैसे ही अपना सख्ती दिखाना शुरू करती है, अब जनार्दन के सामने भी कोई रास्ता नहीं बचता है और आखिरकार मजबूर होकर अपनी सच्चाई कबूल कर लेता है और कहता है कि साहब 22 जनवरी 2023 को ही शिवांगी की हत्या कर दी गई है। लेकिन जब इस हत्या की पूरी कहानी को बताता है, वाकई में शरीर के रोंगटे खड़े कर जाता है। जनार्दन बताता है कि शिवांगी बचपन से ही पढ़ने में काफ़ी तेज़ थी। शिवांगी बचपन में ही डॉक्टर बनने का सपना देख लेती है, इसीलिए जैसे ही अपने गांव से इंटरमीडिएट की पढ़ाई कंप्लीट कर लेती है, जनार्दन अपनी बच्ची की डॉक्टरी की पढ़ाई करने के लिए नांदेड़ के एक मेडिकल कॉलेज में एडमिशन करा देता है। शिवांगी जब नांदेड़ में जाती है, वहीं पर रह करके पढ़ाई करना शुरू कर देती है। बीच बीच में कभी छुट्टी लेकर के अपने घर पे भी आती है। लेकिन शिवांगी जब इंटरमीडिएट तक अपने गांव में पढ़ाई करती है, उसी पढ़ाई के दौरान शिवांगी का अपने ही गांव के रहने वाले एक लड़के से लव अफेयर शुरू हो चुका था। दरअसल उस लड़के का नाम है देव। देव और शिवांगी का पिछले कई सालों से लव अफेयर चल रहा था। जब देव और शिवांगी का लव अफेयर शुरू होता है, दोनों एक दूसरे से मुलाकात करते हैं। जब भी इन्हें मौका मिलता है, जब दोनों एक दूसरे से मुलाकात करते हैं, दोनों के बीच में संबंध भी बनता है। दोनों के प्यार का परवान जब चढ़ता है, देव और शिवांगी शादी करने का भी इरादा कर लेते हैं। लेकिन शिवांगी अपनी डॉक्टरी की पढ़ाई करने के लिए नांदेड़ चली जाती है और उस बीच में जब भी घर आती है, अपने आशिक देव से भी मुलाकात करती है। लेकिन ये बातें ज़्यादा दिनों तक नहीं छिपती है और आखिरकार एक दिन इस बात की सारी सच्चाई शिवांगी के पिता जनार्दन को मालूम चल जाता है। जनार्दन को जैसे ही मालूम चलता है कि शिवांगी का उसी के गांव के रहने वाले देव के साथ में लव अफेयर चल रहा है, जनार्दन को अपने कानों पर यकीन ही नहीं होता है। जनार्दन तुरंत ही अपने घर पे जाता है और इसके बारे में शिवांगी से पूछताछ करता है। शिवांगी भी सब कुछ सच सच अपने पिता से बता देती है और साथ ही साथ कहती है कि मैं देव से सिर्फ प्यार ही नहीं करती हूँ, बल्कि मैं उसी से शादी करूँगी। शिवांगी जब इस तरह की बातें अपने माता पिता से कहती है, इसे सुन करके शिवांगी के माता पिता शिवांगी को बिठा करके बड़े इत्मीनान से समझाते हैं और अपने प्यार का वास्ता देते हुए कहते हैं कि तुम देव को भूल जाओ। दरअसल जनार्दन को इस बात का डर सताने लगता है कि अगर शिवांगी के प्यार के बारे में आस पड़ोस के लोगों को जब मालूम चलेगा तो किसी को मुंह दिखाने लायक नहीं रहेगा।
इसीलिए शिवांगी के माता पिता शिवांगी के ऊपर काफ़ी दबाव देते हैं और बड़े प्यार से समझाते हैं और अपने पूरे प्यार का वास्ता देते हुए कहते हैं कि किसी भी तरीके से अपने प्यार देव को भूल जाओ। शिवांगी भी जब अपने माता पिता के बातों को जब सुनती है, आखिरकार अपने माता पिता के सामने घुटने टेक देती है और अपने माता पिता से कहती है कि आप लोग जहाँ कहेंगे, जिससे कहेंगे, मैं उसी से शादी कर लूँगी, मैं आज के बाद कभी भी देव से बात नहीं करूँगी। जब शिवांगी इस तरह की जवाब अपने माता पिता को देती है तो इसे सुनने के बाद जनार्दन को भी लगता है कि अब शिवांगी को ज़्यादा समय नहीं देना चाहिए। जनार्दन को लगता है कि अगर शिवांगी को ज़्यादा समय दिया जाए तो कहीं शिवांगी फिर से कोई गलत कदम ना उठा ले। इसीलिए जनार्दन अब शिवांगी की जल्द से जल्द शादी कराने के लिए एक लड़के की तलाशी करना शुरू कर देता है और जनार्दन की ये तलाशी बहुत जल्द ही पूरी भी हो जाती है। जनार्दन शिवांगी का अपने ही इलाके के एक लड़के से सगाई तय कर देता है इसी जनवरी साल 2023 के लास्ट में। उसके बाद से शिवांगी फिर से नांदेड़ अपने एजुकेशन के लिए चली जाती है, लेकिन नांदेड़ में जब जाती है तो अपने आशिक देव से बातचीत करना बंद कर देती है। इधर देव काफ़ी परेशान हो उठता है शिवांगी से बातचीत करने के लिए। जब उससे बातचीत नहीं हो पाती है, गांव में लोगों से जब पूछताछ करता है, तब देव को मालूम चलता है कि दरअसल शिवांगी का सगाई तय हो चुका है। शिवांगी के माता पिता को उसके प्यार के बारे में मालूम चल चुका है। देव को ये भी मालूम चल जाता है कि उसके माता पिता किसी भी कीमत पर शिवांगी की शादी उससे नहीं होने देंगे। देव को जब ये सारी सच्चाई मालूम चलता है तो उसे अपने कानों पे यकीन ही नहीं होता है कि शिवांगी उसे इस कदर से छोड़ करके जा सकती है। इसीलिए देव किसी भी तरीके से शिवांगी से कांटेक्ट करने की कोशिश करता है। जब एक बार शिवांगी से कांटेक्ट होता है, उससे जब बातचीत करता है, तो शिवांगी भी देव को साफ साफ मना कर देती है और कहती है कि मैं अपने माता पिता के सामने मजबूर हूँ, जहाँ मेरे माता पिता कहेंगे मैं वहीं शादी करूँगी। लेकिन तब तक काफ़ी देर हो चुकी थी, क्योंकि देव शिवांगी के बगैर रह ही नहीं सकता था। अब देव को भी इतनी हिम्मत नहीं होती है कि शिवांगी के पिता से जा करके और अपने रिश्ते के लिए बात कर सके। दरअसल देव भी जनार्दन से काफ़ी डरने लगता है, लेकिन देव को लगता है कि अगर किसी भी तरीके से शिवांगी का सगाई तोड़ दे तो शायद उसकी शादी शिवांगी से हो जाएगी। इसीलिए अब शिवांगी की सगाई को तोड़ने की तरह तरह की तरकीबें बनाने लगता है। देखते ही देखते समय नज़दीक आने लगता है। उधर शिवांगी भी नांदेड़ से छुट्टी लेकर के अपने घर पे आ जाती है अपनी सगाई कराने के लिए। शिवांगी जब अपने घर पे पहुंचती है, इससे देव और काफ़ी परेशान हो उठता है और देव के सामने कोई रास्ता नहीं बचता है। दरअसल देव और शिवांगी के बीच में जब लव अफेयर शुरू हुआ था, दोनों के बीच में जब संबंध बना था, देव ने शिवांगी का कुछ आपत्तिजनक फोटो अपने मोबाइल में कैप्चर कर लिया था। देव के पास अब मात्र एक ही रास्ता बचता है। देव सोचता है कि क्यों ना उन सारे आपत्तिजनक फोटो को शिवांगी के होने वाले पति को दिखा दे, इससे उसका पति हो सकता है कि उससे सगाई तोड़ ले। इसीलिए शिवांगी के होने वाले पति के बारे में पता लगाने लगता है और आखिरकार पता लगाते लगाते एक दिन शिवांगी के होने वाले पति का नंबर देव को मिल ही जाता है। जैसे ही नंबर मिल जाता है, देव उन तमाम आपत्तिजनक फ़ोटो को उस नंबर पे भेज देता है और साथ ही साथ शिवांगी के होने वाले पति से बात भी करता है और अपने और शिवांगी के लव अफेयर के बारे में सारी सच्चाई बता देता है।
शिवांगी के होने वाला पति जब उन सारे आपत्तिजनक फोटो को देखता है, देख करके काफ़ी गुस्से में भड़क जाता है और पूरे अपने परिवार को लेकर के शिवांगी के घर पे जाता है और उन सारे फोटो को शिवांगी के पिता जनार्दन को दिखाता है और कहता है कि तुम्हारी बच्ची का एक लड़के के साथ में लव अफेयर चल रहा है, मैं किसी भी कीमत पे तुम्हारी बच्ची से शादी नहीं करूंगा। और इतना ही कहकर सगाई तोड़ देता है और अपने परिवार के साथ वापस घर चले आता है। लेकिन जैसे ही शिवांगी का सगाई टूट जाता है, इस बात की जानकारी आस पड़ोस के लोगों को मालूम चल जाता है कि दरअसल ये सगाई क्यों टूटी है। दरअसल आस पड़ोस के लोगों को ये भी मालूम चल जाता है कि शिवांगी का कुछ आपत्तिजनक फ़ोटो उसके घर पे उसके माता पिता को मिला है। उन फोटो को जब जनार्दन देखता है, उन फोटो को देख करके गुस्से के मारे तिलमिला जाता है, लेकिन चाह कर भी अपनी बच्ची को कुछ कर नहीं पाता है। लेकिन उसके बाद से जनार्दन जब भी अपने घर से बाहर निकलता है, आस पड़ोस के लोग जनार्दन को देख करके तरह तरह की बातें करते हैं, तरह तरह की ताना भी मारना शुरू करते हैं। आस पड़ोस के लोग जब तरह तरह की बातें शिवांगी को लेकर के जनार्दन से कहते हैं, इसे सुन करके जनार्दन को काफ़ी बुरा लगता है। जनार्दन को लगता है कि उसकी बच्ची शिवांगी की वजह से वो किसी को भी मुंह दिखाने लायक नहीं रह गया है। गुस्से में इस कदर से तिलमिला जाता है कि जनार्दन अपनी बच्ची शिवांगी को इस दुनिया से ही हटाने का तय कर देता है और फिर एक षड्यंत्र बना लेता है। लेकिन जनार्दन जब इस षड्यंत्र को बनाता है तो इस षड्यंत्र में अपने बेटे कृष्णा को भी शामिल कर लेता है और साथ ही साथ अपने भतीजा गिरधारी को भी शामिल कर लेता है। गिरधारी जिसकी उम्र है लगभग तीस साल के आसपास, साथ ही साथ अपने एक चचेरे भाई गोविंद जिसकी उम्र है लगभग बत्तीस साल के आसपास और अपने साले केशव शिवाजी को भी शामिल कर लेता है। केशव शिवाजी जिसकी उम्र है लगभग सैंतीस साल के आसपास। और फिर शिवांगी को इस दुनिया से हटाने के लिए 22 जनवरी 2023 को ही जनार्दन अपने षड्यंत्र के तहत अपनी पत्नी को उसे मायके भेज देता है। और फिर रात में शिवांगी जब खाना वाना खा करके अपने कमरे में सोने के लिए चली जाती है, जनार्दन अपने बेटे और साथ ही साथ अपने भतीजे, चचेरे भाई और साले को अपने घर पे बुलाता है और रात्रि के करीब 11 बजे के आसपास शिवांगी के कमरे में पांचों एंट्री करते हैं। उस वक्त शिवांगी काफ़ी गहरी नींद में सोई हुई थी। पांचों कमरे के अंदर एंट्री करते हैं और शिवांगी जब गहरी नींद में सो रही थी, सोते वक्त ही पांचों मिल करके शिवांगी की गला दबा करके हत्या कर देते हैं। और फिर शिवांगी की डेड बॉडी को एक बोरी में बंद करके रात्रि के करीब 12 बजे के आसपास जनार्दन और उसके साथ में जितने भी शामिल थे, शिवांगी की डेड बॉडी को लेकर के जनार्दन अपने खेतों में जाता है। जब 12 बजे के आसपास शिवांगी की डेड बॉडी को लेकर जनार्दन के खेतों में जाते हैं, उसके डेड बॉडी को बोरी से बाहर निकालते हैं और उसी रात को ही जनार्दन अपने बेटे कृष्णा से कहता है कि जाओ अपने मामा के यहाँ और अपनी माँ को बुला कर लाओ। कृष्णा भी अपनी पिता की बात मान लेता है और उसी रात को ही अपने मामा के घर जाता है और अपनी माँ को बुलाकर सीधे खेत पर लेकर के पहुँचता है।
जब उसकी माँ वहाँ खेतों में पहुँचती है, शिवांगी की डेड बॉडी को जब देखती है तो जनार्दन कहता है कि हमारी बच्ची को बिजली का झटका लग गया है, जिसकी वजह से इसकी मौत हो गई है। उसके बाद से कृष्णा अपनी माँ को लेकर के घर पे पहुंचा देता है और उसके बाद ये सारे मिल करके शिवांगी की डेड बॉडी को उसी खेत में जला देते हैं। और जलाने के बाद उसके शरीर के जितने भी राख होता है उन सारे राख को उठा करके बगल के नदी में रात को ही ले जा करके फेंक देते हैं। अगली सुबह जनार्दन सुबह सुबह उठ करके अपने खेतों में हल चलवा देता है और साथ ही साथ पानी भी चलवा देता है ताकि सारा सबूत ही खत्म हो जाए और किसी को शक भी ना जाए। और उसके बाद से ये तमाम आरोपी अपने घर पे बड़े ही इत्मीनान से जीवन व्यतीत करते हैं। इस तरह से रहते हैं जैसे कुछ हुआ ही ना हो। वाकई में जनार्दन जब ये पूरी कहानी पुलिस वालों को बताता है तो पुलिस जनार्दन के तहरीर पर उसके बेटे कृष्णा, भतीजा गिरधारी, चचेरा भाई गोविंद और साला केशव शिवाजी, इन चारों आरोपियों को अपने कस्टडी में लेकर आती है। फिलहाल पुलिस ने इन पांचों आरोपियों को अपने कस्टडी में लेकर इन सब पे गंभीर धारा में मुकदमा दर्ज करके जेल भेज दिया है। दोस्तों, इस कहानी को सुनाने का उद्देश्य मुझे किसी को परेशान नहीं करना है, किसी को तकलीफ नहीं पहुंचाना है। बस आपको बताना है आप जहां भी रहे सुरक्षित रहें और अपनों का ख्याल रखें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।